चलिए तो अ, स्वागत करते हैं आज की मेहमान उज़्मा खान जी का। तो उज़्मा जी, सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी चाहूँगा कि आपकी रिक्वेस्ट बहुत दिन पहले आई थी, लेकिन यहाँ कई सारे शो शेड्यूल थे तो मौका नहीं मिला था इनसे बात करने का। तो अब अपने सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं।
जी, थैंक यू सो मच। मैं सबसे पहले बोलूँगी कि आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया अ, अपना टेस्टिमनी शेयर करने के लिए कि मैंने इस्लाम क्यों छोड़ा, जो कि बहुत ज़रूरी है लोगों तक पहुँचना ये बात। Thank you.
जी बिल्कुल। जी, तो सबसे पहले आप अपने अ, अपने परिवार के, अपनी फैमिली के बारे में थोड़ा-सा बताइए कि किस तरह की आपकी फैमिली है और कितना वक़्त आपको इस्लाम छोड़े हुए हो गया है?
मेरी मैं बॉर्न हुई हूँ सुन्नी मुस्लिम में और ये कि मैं मुस्लिम जो मॉडरेट मुस्लिम होते हैं, जो नमाज़ किताब पढ़ते हैं, पाँच वक़्त की नमाज़, रोज़ा ज़्यादा स्ट्रिक्ट फैमिली नहीं थी। अ, लेकिन कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ना और मुझे छोड़े हुए इस्लाम कम से कम अ, मैंने जो प्रोसेस शुरू हुआ है छोड़ने का वो 2002 से शुरू हो गया था।
हुँ। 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 हाँ, काफ़ी लंबा वक़्त बीत गया।
जी।
जी।
जी, काफ़ी लंबा गया।
जी, तो अब सबसे ज़रूरी सवाल जो सब जानना चाहते हैं वो ये बताइए कि आखिर क्या रीज़न था कि उस मज़हब को आपको छोड़ना पड़ा जिसमें आप पैदा हुई थी? कुछ ज़िंदगी का टर्निंग पॉइंट भी, जब आप जब जब आपको इस्लाम पे शक हुआ, बचपन से लेकर अभी तक की जो भी आपकी स्टोरी है वो अब आप बताइए।
जी अ, जैसे मैंने बोला कि मैं जो हूँ सुन्नी मुस्लिम ख़ानदान में पैदा हुई थी और ये है कि वहाँ पर सब अ, जैसे नॉर्मल मुसलमान होते हैं, नमाज़ किताब पढ़ते हैं। लेकिन जब मैं वहाँ हुई थी तो मैं एज़ अ एज़ अ जब बचपना मेरा गुज़रा वहाँ पर तो बचपन भी जो था वो मैं देखती थी कि औरतों को जैसे है लेडीज़ को इतना ज़्यादा अ, वैल्यू नहीं दी जाती थी।
जी।
अ, आसानी से हाथ उठा लो, मतलब कोई वैल्यू ही नहीं है, कु- कुछ भी हो आप बस उसको पिटाई कर दो, जो मैंने ये देखा है अपनी नज़र में भी।
हुँ।
और फिर जब मैं बड़ी हुई उसी माहौल में तो मेरी जब शादी हुई तो उस वक़्त भी मेरे तजुर्बा ऐसे हुआ है कि मुझे जो ट्रीट किया गया ऐसा जस्ट लाइक अ टॉय और कोई अ अ, कोई मेरा मेरा कोई राइट्स नहीं मुझे नज़र आया कि मेरा कोई क्या राइट है और जैसे अ, टॉय की तरह और जस्ट लाइक अ ऑब्जेक्ट की तरह यूज़ किया गया। तो जब मैं बड़ी हुई तो मेरी शादी हुई वहाँ पाकिस्तान में, तो वहाँ पर हैदराबादी जो फैमिली थी उनमें पाक- अ, शादी हुई तो वहाँ पर अ, जैसे माँ-बाप के घर से सीख के आती हैं लड़कियाँ कि भई खाना पकाना और घर-बार देखना, घर गृहस्थी, तो वहाँ पे मैंने किया अपने ससुराल में भी।
हुँ।
तो वहाँ पर अ, करने के बाद फिर अ, जी लेकिन मुझे अपने ससुराल में अ, ये था कि मुझे अपना कमरा बंद करने की इजाज़त नहीं थी।
हुँ।
तो मुझे अपना कमरा बंद करने की कोई इजाज़त नहीं थी, चाहे अगर मैं काम-वाम कर कर आऊँ, थक-हार कर आऊँ, तो मैं अ अ, मैं अपना टाँग जो है ना स्ट्रेच करके अप- अपने ही बेड पे मैं लेट नहीं सकती थी, ना सो सकती थी। तो हमेशा मुझे ख़ौफ़ लगा रहता था, डर, ख़ौफ़ लगा रहता था कि भई कोई आ जाएगा मेरे कमरे में, अगर मुझे किस हाल में मतलब सोता हुआ देख ले तो सही बात नहीं, बड़ा एम्बैरेस फ़ील करती थी और स्केर्ड फ़ील करती थी। तो यही हुआ कि एक दिन मैं जो हूँ खाना पका के मैं अपने कमरे में गई, सब कुछ सफाई-वफ़ाई करके आराम करने के लिए, तो मैं दरवाज़ा बंद तो ख़ैर मुझे इजाज़त थी ही नहीं कि डोर मैं बंद कर सकती। मेरा ससुर जो है वो अंदर आ गया और अपनी शर्ट बदलने लगा, तो मैं तमी- मैं पहले पूरा चादर ऊपर सर से लेके नीचे तक पूरी लंबी-सी चादर जो है ना मैं ओढ़ती थी ओढ़नी और मैं तमीज़ से अदब के साथ में खड़ी हो गई।
अच्छा।
तो जैसे होता है हमारे कल्चर में कि बुज़ुर्ग आते हैं, सर पे हाथ रखते हैं, दुआ देते हैं, तो मैं वो दुआ सर पे हाथ रख- रखने लगा के दुआ देता है, तो मैं रिस्पेक्ट कर रही थी तो उसका जो है आहिस्ता-आहिस्ता फिर वो हाथ कहीं और जा इनएप्रोप्रिएट जगह जाने लगा। तो उसने मुझसे जो है वो मतलब बदतमीज़ी कन- करना चाहा तो उस वक़्त जो है मुझे जी, जी, मेरे ससुर।
आपके ससुर? अच्छा, हुँ।
तो मैं जो हूँ बहुत घबरा गई और ड- डर गई और शेक भी कर रही थी लेकिन मैंने जो है उस वक़्त पता नहीं कहाँ से हिम्मत आई तो मैंने उनको पंच मारा और पंच मार के वो दूर गिरे हैं <clears throat> दीवार पे। और ये है दीवार पे गिर गए और ये है कि फिर जब अ, वो उठे तो उन्होंने मुझे धमकी दी कि अगर मैंने अ, उस वक़्त के जो मेरा शौहर था, अगर मैंने उसको बताया और किसी को बताया तो मैं भी नुकसान में रहूँगी और उनका बेटा भी नुकसान में रहेगा।
हुँ।
तो मुझे वो चाह रहे थे कि मैं किसी को ना बताऊँ ये बात कि उन्होंने क्या करने की हरकत करने की कोशिश की थी।
हुँ।
तो उसके बाद फिर मैंने जो है अपना मैंने बत- मैंने कॉल किया अपने उस वक़्त के जो हसबैंड था एक्स हसबैंड को, तो वो आए घर पे तो मैंने उनको सारा वाक़या बताया कि भई ये-ये हुआ।
अच्छा।
तो पहले तो उनके मुँह से ये सुना अ, मैं पहले तो ये निकला कि भई उसने तो मेरे बाप ने तो बड़ी जो भाई की बीवी है उसके साथ भी ऐसी हरकत करनी शुरू की थी। तो अ, लेकिन जो बड़ा जो भाई है वो अपनी बीवी को लेके अलग हो गया, वो समझदार था और मेरे बाप जी, और उसके बाद ये बोला कि मेरे बाप के पास मेरा पैसा पड़ा हुआ है क्योंकि वो लोग जॉइनिंग अ, जॉइंट बिज़नेस करते थे, तो उसको पैसों की पड़ गई।
अच्छा। हुँ। हुँ।
फिर वो कहने लगा कि भई अच्छा मैं जाता हूँ अपनी माँ से बात करता हूँ, फिर आके तुम्हें बताता हूँ क्या करना है। तो वो बाहर गया कमरे से और अपनी माँ से बात किया, तो जब वापस आया तो टोटली डिफरेंट पर्सन। कह रहा है मुझे जी अ, मुझे बताया गया कि भई के अगर हमारे इस्लाम में ये आया है कि अगर माँ-बाप बोलें कि बीवी को तलाक दे दो, तो तलाक दे दो, भले से बीवी का कसूर हो ना हो।
अच्छा।
हुँ।
तो मैं वहाँ शॉक में पहुँच गई, तो वहाँ फिर मैं अपने माँ-बाप के घर उसने मुझे छोड़ दिया और फिर उसके बाद अ, लगा रहा सिलसिला अ, सॉल्व करने के लिए प्रॉब- पहले तो वहाँ ये चाहते हैं ना कि मसला सॉल्व हो जाए किसी तरीके से, घर ना टूटे।
हुँ, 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 हुँ।
तो वहाँ पे ये पता चला कि वहाँ पर अम, दे अ, वो वो ब- मामला सॉल्व नहीं करना चाहते थे, वो ड्रैग करना चाहते थे।
हुँ।
वो तलाक भी नहीं देना चाहते थे कि भई अगर तलाक वो लोग देंगे तो ये है कि उनको सारा चीज़ें मतलब देना पड़ेगा जो जहेज़ में चीज़ें दी गई थी मतलब उनका तो नुकसान हो रहा है।
हुँ, हुँ।
तो और फिर वो किसी टर्म पे वो आ भी नहीं रहे थे कि भई अलग हो जाएँ, ये कर लें। तो और मुझसे पूछा गया कि भई कि तुम मतलब तुम what do you want कि आप क्या चाहती हो?
हुँ।
मैंने कहा मुझे तो सेफ्टी फ़ील नहीं होती जब मेरा हसबैंड ही जो है वो मुझे र- प्रोटेक्शन नहीं दे सकता, तो मतलब वो किस किस्म का हसबैंड है वो, मैं उसका क्या करूँगी?
हुँ, हुँ।
कल को कुछ और हो जाएगा तो फिर?
हुँ।
मुझ पे ही इल्ज़ाम आना है। तो मैं बहुत डरी हुई थी तो मैंने कहा कि नहीं मुझे नहीं इस बंदे के साथ रहना तो मेरे फिर घरवालों ने फिर जो है ना ख़ुला ख़ुला के लिए अप्लाई कर दिया अ, पेपर तो उसमें ये हुआ कि जब मैंने अप्लाई किया तो उसमें ये नुकसान हुआ कि मुझे कुछ नहीं मिला क्योंकि वो जो मुझे अ, उम, अ, ज़ेवरात जो गिफ्ट में मिले भी थे कुछ भी गिफ्ट जो ससुर की ससुरा- ससुराल की तरफ से, वो सारा मुझसे ले लिया गया।
हुँ। हुँ।
तो फिर उसके बाद ज- यही हुआ तो फिर उसके बाद फिर मैं जो हूँ बहुत ही डिप्रेशन में चली गई, ज़ाहिर बात है एक उस माहौल में।
इंडिया में वैसे मैं आई डोंट नो कि पाकिस्तान में किस तरह के रूल्स नियम हैं, लेकिन इंडिया में तो इस तरह का भी ऑप्शन अवेलेबल होते हैं कानून की तरफ से भी। इस तरह के लॉ एंड ऑर्डर हैं कि आप चाहें तो अपने हसबैंड को आप तलाक भी ना दें और आप अलग रहें उससे और उसमें फिर आपको वो खर्चा वगैरह भी मिलता है पूरा। तो यहाँ इंडिया में तो इस तरह के रूल्स हैं यहाँ पर।
अच्छा, नहीं यहाँ पाक- इस्लामी इस्लामिक लॉ में ऐसा वहाँ नहीं है।
हुँ, हुँ।
वहाँ नहीं, वहाँ अ
हाँ, यही तो यही तो फ़र्क है ना फिर। जी।
जी।
हुँ।
जी अ, ये तो असल में आप बता रहे हैं ये तो वेस्टर्न सोसाइटी में भी अगर होता है कि अगर आप सेपरेशन भी लें तब आपको जो हसबैंड जो है इवन डिवोर्स के बाद और सेपरेशन में भी ड्यूरिंग सेपरेशन अ अ, जो हसबैंड है वो अ, सारा टेक केयर करता है, खर्चा उठाता है बच्चों का, बच्चे के लिए। सारा पैसा-वैसा सब कुछ होता है तो ख़ैर अम, जब तक
हुँ। इसमें पाकिस्तान में मिक्स्ड है ना, शरिया लॉ भी है प्लस इन्होंने कुछ अपनी तरफ से भी मतलब मिक्स्ड इन्होंने हाँ, पार्शियल शरिया वहाँ पर वो है इम्प्लीमेंटेड।
अपने जी, जी। जी, अपने अपने मकसद से जो उनका फ़ायदा है, जो मर्दों का फ़ायदा है बेसिकली वो उन्होंने अ, डाला हुआ है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो मेरा जो है ना मुझे जो ख़ुला ले देनी पड़ गई तो फिर मैं उसके बाद जो है मैं अपने वालिद के पास सऊदी अरब में चली गई तो मैं वहीं रही हूँ अपने वालिद के पास ही। अ, पूरा।
सऊदी अरब में मतलब वहीं से आई थी आप या मतलब वो बाद में चले गए थे आपकी शादी के बाद?
नहीं, नहीं, मेरे ब- वालिद तो वहीं ही रहते थे। शुरू से ही।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
तो वहीं रहते थे तो मैं उसके बाद अपना जो अ, वहीं पे अपने वालिद के पास चली गई, वहाँ रही और वहाँ पे भी मैं पूरी पक्की मुसलमान थी, कुरान पढ़ती थी रात-रात बैठ के।
ओके।
अ, रोना भी आता था, दुआ भी माँगती थी, कुरान पढ़ रही हूँ, तर्जुमे के साथ पढ़ रही हूँ, मतलब बाकायदा अ, दिल जैसे बिल्कुल ब्रोकन जैसे कहते हैं। फिर ये कि कोई ऐसा लगता नहीं था कि भई कि मेरे साथ हुआ मतलब मेरा क्वेश्चन था कि मेरे साथ क्यों ऐसा हो रहा है? मैंने क्या किया है? मुझे लगता था कि मेरा कोई मैंने कोई गलत काम किया है जो मेरे आगे आ रहा है। मैंने मैंने ऐसा क्या कर दिया? औरत पैदा अ, बीइंग अ वुमन पैदा हो गई मैं।
हुँ।
मैंने ऐसा क्या किया है? मेरा कसूर क्या है? मेरे साथ ऐसा क्यों बिहेव कर रहे हैं? अ, सिर्फ़ मुझे सिर्फ़ ऐसा ऑब्जेक्ट की तरह मुझे यूज़ किया गया बस सिर्फ़। तो मैंने बहुत जैसे अ, हार्शनेस देखी लोगों के आँखों में, ससुराल में और सब में मतलब ये सर अ, और लोगों के फिर सवालात हमारी आपको तो पता ही है कम्युनिटी में कि कैसे-कैसे सवालात होते हैं जब डिवोर्स हो जाती है तो लो आस-पास के भी लोग भी किस तरह किस तरह से सवाल करते हैं, कोई उनको रिस्पेक्ट नहीं होती उस औरत की।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, सही कह रही हैं, सारी गलती फिर औरतों पे ही रख दी जाती है।
जी, ए- एक्ज़ैक्टली।
उन्हें ना किसी तरह की रिस्पेक्ट दी जाती है और यही समझा जाता है कि सब इसी की गलती रही होगी।
जी, और वही सोच के और सुन के जो है ना मुझे भी ये फ़ील होने लगा, सोचने लगी एक तरफ तो मुझे यकीन हो गया था कि अच्छा, शायद मेरी ही गलती होगी यानी कि मैंने ही कुछ किया होगा ऐसा, तो मैं बिल्कुल डिप्रेशन में बिल्कुल लो लो सेल्फ एस्टीम बिल्कुल ऐसे हो गई कि मैं बिल्कुल जैसे कोई गंदी चीज़ हूँ कि मतलब अ, आई डोंट डिज़र्व मैं कोई डिज़र्व नहीं करती कि मेरे मतलब मेरी कोई अच्छी लाइफ़ हो।
हुँ। हुँ। हुँ।
ऐसा मुझे फ़ील करने लगे कि और मुझ पे मतलब ऐसा तो मैं जब अपने वा- वालिद के पास रही हूँ, मैं पूरा साला-साल रही हूँ वहाँ पे तो उसके बाद अ, मेरे वालिद ने मेरी आवाज़ भी सुनी रोते हुए रात को तो वो आते थे मेरे र- रूम पे मुझे तसल्ली देते थे। अ, कहते थे कि हम तुम्हारे हम हम ही ज़िंदा हैं, हम तुम्हारे बाप हैं तो तुम तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है इतना परेशान होने की। अ, क्या कहते हैं तुम्हारा लाइफ़ जो है वो ब्राइट है। वो है तो मेरे वालिद जो थे वो बड़े स्ट्रिक्ट रहा करते थे मतलब इस- इस्लाम के बारे में, इस्लामिक बड़े लेकिन आखिरी दिनों में मैंने उनको देखा थोड़ा-सा असल में हो सकता था मुझे जहाँ लगता था वो समझ गए कि इस्लाम है क्या चीज़ वो भी।
हुँ।
थोड़ा-बहुत वो समझने लगे थे तो क्योंकि उनका जो रूप मैंने वो देखा जब मैं बड़ी हुई हूँ, उसके बाद जो जो नरमियत जो देखी तो वो अ, उससे पहले इतना नहीं देखी थी नरमियत, जो उनके मुँह से जो अल्फ़ाज़ निकले तो ख़ैर मेरे जो वालिद हैं उन्होंने मुझसे पूछा कि भई अब तुम क्या तुम्हें क्या तुम्हें क्या तुम्हारा क्या प्रोग्राम है, तुम क्या करना चाहती हो अपनी लाइफ़ में?
हुँ। हुँ।
मैंने फिर मना कर दिया कि भई कि मैं पाकिस्तान तो नहीं जाऊँगी क्योंकि आपको पता ही है कि वहाँ पर अ, क्या औरतों के साथ सुलूक करते हैं। तो मेरे जो वालिद ने बिल्कुल हामी भरी कि येस आप सही कह रहे हो।
हुँ।
तो मेरे मैंने फिर अपने वाल- उन्होंने मेरे वालिद ने ही मुझे ऑफ़र दिया कि तुम ऑस्ट्रेलिया जाओगी, पढ़ोगी।
हुँ।
तो वहाँ पे मैंने कहा हाँ, मैं पढ़ूँगी और मुझे इंडिपेंडेंट बनना है, मुझे किसी मर्द की के सहारे की ज़रूरत नहीं है।
हुँ।
मैं अ, आई एम मुझे ऐसे ऐसी सिचुएशन से दोबारा नहीं गुज़रना। तो मेरे वालिद ने फिर वहाँ से सारा सब कुछ इंतज़ाम किया तो फिर मैं यहाँ पर आई, फिर मैंने यहाँ पे पढ़ा।
हुँ। हुँ।
अ, तो उसके बाद फिर जो है मेरे जो है ना मतलब यहाँ पे पढ़ा तो पढ़ना शुरू किया।
हुँ।
यहाँ पे पढ़ने के बाद फिर यहाँ पर अ, क्या कहते हैं एक रिश्ता आया, तो वो भी रिश्ता जो पाकिस्तानी का ही आया था।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो उ- उनका उससे शादी हो गई, तो उनके साथ मैं 10 साल रही हूँ, यहाँ पर 10-11 साल ऐसे।
हुँ।
तो ख़ैर अ, बच्चे हुए तो ये कि अम, लेकिन उनका भी यही था कि मतलब अ, वुमेनाइज़र निकले कि भई औरतों के पास रात-रात को जाना क्लबों में और में मतलब इस किस्म के और अ, फ़िज़िकल जो अब्यूज़ भी दिया, मुझे ब्रूज़ेज़ भी दिए।
हुँ, हुँ। अच्छा।
अम, गुस्सा पित्ता ये सारी चीज़ें एवरी सिंगल डे ब- हर दिन का यही था कि चाहे मैं कुछ भी कर लूँ घर में यानी कि जो एक औ- जो एक अल- औरत का जो एक वो है ड्यूटी जो मैंने सीखा, जो अपने माँ-बाप के घर से सीख के आई कि खाना पकाना, घर गृहस्थी करना, सब कुछ करके देख लिया, लेकिन जो है वो खुश होके नहीं दी।
हुँ।
तो अ, मतलब और ह- और उल्टा ये है कि मतलब वुमेनाइज़र अ, क्लबों में जाना फिर घर पे आके गुस्सा करना। तो मेरी तबीयत ख़राब रहने लगी काफ़ी, मेरा ब्लड प्रेशर मेरा हाई रहने लगा, मेरी काफ़ी तबीयत ख़राब रहने लगी।
हुँ।
उसके बाद फिर मैंने मुझे हिम्मत नहीं हुई कि मैं न- मैं क्या मुझे कुछ पता ही नहीं था यहाँ के लॉ का। तो और ना मुझे क- इजाज़त थी किसी से बात करने की, ना किसी को बुलाने की इजाज़त थी अपने घर में और बहुत ही जैसे बंद करके रखा हुआ था कम्युनिटी से कि भई किससे ना मिलो, किससे नहीं मिलो। अ, तो तो किसी तरीके से हिम्मत करके कुछ सर्च करके हिम्मत हुई मेरी अ, काफ़ी सालों के बाद तो मैंने कहा मुझे नहीं रहना।
हुँ। मतलब आप रह ऑस्ट्रेलिया में ही रही थी उस टाइम पे और ये पाकिस्तानी थे जो आपके सेकंड हसबैंड थे।
जी, ये भी शायद पाकिस्तानी ही थे।
ओके। हुँ।
तो मेरी फिर हिम्मत हुई तो फिर मैंने फिर अप्लाई कर दिया सेपरेशन के लिए। यहाँ पे एक लॉ होता है कि आप पहले सेपरेट होते हैं 1 साल के लिए उसके बाद फिर आप डिवोर्स के लिए अप्लाई करते हैं। तो मैं बिल्कुल फ़िज़िकली अ, मेंटली एवरीथिंग मैंने मैं सेपरेट हो गई उनसे। उसमें भी काफ़ी जो है वो एक प्रोसेस से गुज़री हूँ मैं, काफ़ी इतना आसान नहीं था कि मतलब अ, ग- उनका ग़ैज़-ओ-ग़ज़ब, गुस्सा पित्ता और ये बहुत सारा धमकियाँ मिली और अ, फ़ैमिली का भी ये डर था कि भई कि फ़ैमिली क्या सोचेगी? तो लेकिन मुझे करना पड़ा क्योंकि फिर मेरी अ, तबीयत मतलब मेरा बिल्कुल मैं सेफ़ फ़ील नहीं करती थी, ना ही मेरी तबीयत सही रहती थी, इन स्ट्रेस की वजह से काफ़ी।
हुँ।
तो ख़ैर मैंने अप्लाई किया, ये सारा प्रोसेस से मैं गुज़री, 1 साल अलग रही मैं, उसके बाद फिर मेरी डिवोर्स हो गई और मैंने डिवोर्स के लिए अप्लाई कर दिया उनसे भी। और उसमें भी मुझे कुछ नहीं मिला कि भई डिवोर्स के बाद कहते हैं कि भई यहाँ पर मिले लेकिन अ, यहाँ क्योंकि भई यहाँ का लॉ पता नहीं था, तो जो घर था अ, नाम पे लिया था, तो वो पहले ही बेच डाला।
हुँ।
उस जो सेकंड हसबैंड ने, ताकि जो है वो उसको मुझे कुछ देना ना पड़े।
हुँ।
मतलब बड़ा लो पोल करके बहुत ज़्यादा करके बस ख़ैर तो मैं अलग हो गई तो मैं अपने भाई के घर यहाँ पर रहने लगी एक कमरे में।
अच्छा, हुँ।
एक कमरे में भी मतलब छोटी-सी ज़मीन थी नीचे, वहाँ पर मैं रहती थी तो वहाँ पे मैंने अपने जो है वो भाई को अ, रेंट दिया। जब भी जितना मैं रही हूँ उनके साथ तो मैंने उनको पैसे दिए, तो अपनी मैं ग्रोसरी वग़ैरह पैसा-वैसा कुछ लाती, खुद करती थी सारा अपना खर्चा खुद उठाती थी।
हुँ।
और जो थोड़ी-सी ज़मीन थी नीचे कमरे में, कमरा दिया था, उसमें सोने के लिए भी मैं पैसा ही देती थी अ, रेंट देती थी। अम, तो वहाँ पे मैं रही हूँ काफ़ी मतलब एक ए- 1 साल तक मुझे वही परेशानी लगी रहती थी, मैं सोचती थी कि भई मेरा भी क्या होगा आगे? मैं बच्चों की लुक आफ्टर कैसे करूँगी?
हुँ।
मुझे जॉब करनी है या पढ़ना है, क्या करना है? तो इसी सिलसिले में मैं जो हूँ काफ़ी परेशान रहती थी, फिर ये मेंटली सारा डिस्टर्ब फिर मेरे माँ-बाप भी अ, दुनिया से गुज़र चुके थे उससे पहले ही, थोड़े कुछ अरसे पहले ही।
अच्छा। हुँ, हुँ।
तो उसका भी दुःख था कि मैं अगर बोलूँ, मैं बात करूँ तो किससे करूँ?
हुँ।
तो उसके बाद फिर जो है अ, मुझे जो है अपने अम, जो मुसल- ये भाई जो लोग ये लोग कुरानियों के साथ पढ़ा करते थे। वो एक ग्रुप था कि सिर्फ़ वो कुरान पे अमल कर बिलीव करते थे, हदीसों पे नहीं।
हुँ।
तो उनके कुरानिक दोस्त होते हैं तो उनसे मैं मतलब अ, मैंने फिर कुरान तो पहले भी हम लोग पढ़ते थे मतलब के साथ लेकिन फिर अब और ज़्यादा हो गया जब से डिवोर्स हुई और ये सारा सिलसिला होता गया, जितनी परेशानी होती गई, मैं और ज़्यादा कुरान में घुसती चली गई और और दुआ माँगती रही कि भई अल्लाह मेरी कोई बात सुन ले यानी कि ना, मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है?
हाँ, कुरानिस्ट लोग होते हैं। हुँ। हुँ। हुँ।
मुझे अज़ाब से निकाले, ये क्यों हो रहा है मेरे साथ? मेरी लाइफ़ आसानी आसान हो।
हुँ।
तो और ज़्यादा मैं हो गई तो फिर मैंने कहा चलो मैं कुरान पढ़ती हूँ तर्जुमे के साथ शायद जो है ना अल्लाह खुश हो जाएगा इससे। तो ये है कि मैंने कुरान जो है पढ़ना शुरू किया तर्जुमे के साथ, उन लोगों के साथ ही, तो वहाँ पर जो है उनके जो एक बॉस थे, वो प- कराची में होते हैं उनका सेंटर, तो वो उनका इंटरेस्ट ज़ाहिर हुआ अ, उनकी 2 पहले बीवियाँ मौजूद थीं पहले से।
हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा।
तो जी, जी, तो पाकिस्तान में तो उनके मतलब कितने 9 8-9 बच्चे भी थे दोनों बीवियों से। तो उनका इंटरेस्ट हुआ मुझ पे तो मुझे यहाँ यहाँ पे थी मैं, वो वहाँ थे तो उन्होंने मुझ पे फ़ोन पे जैसे मैसेंजर पे बात करना शुरू किया।
हुँ।
तो वो मुझे बता रहे हैं कि अच्छा उस वक़्त मुझे फिर उन्होंने बताया कि निकाह का मतलब होता क्या है?
हुँ।
एक्चुअल। तो मैं उस वक़्त इतना मैं श- शॉक में पहुँच गई, कहने लगे कि आपको ये हम बता दें कि भई पहल उन्होंने शर्त रखी मुझसे कि आपकी मेरी कुछ शर्तें हैं कि आपको सबसे पहले तो ज़ीरो साइज़ होना है।
हुँ।
साइज़ ज़ीरो करना है अपना, क्योंकि उनकी जो 2 बीवियाँ हैं वो बिल्कुल ज़ीरो साइज़ हैं, तो ताकि जो है ना और ताकि आसानी हो और दूसरी बात ये कि अ, ये सूरह निसा 4 उन्होंने और सूरह न आयत नंबर 3 उसकी वो खोल के मुझे बताई कि देखें इसमें लिखा है कि निकाह करो 2-2 3-3 4-4 से।
अच्छा। हुँ। हुँ। हुँ।
तो इसमें 2-2 3-3 4-4 से करो तो उन्होंने कहा कि देखें यहाँ कहाँ लिखा है कि अलग-अलग करो।
4-4 से। हुँ।
तो ये मुझे शॉक पहुँचा, मैंने कहा कि ये इतना ज़िंदगी में मेरे साथ हो रहा है तो अब ये बाकी रह गया था देखने के लिए।
हुँ।
तो वो बताया और फिर उन्होंने कहा कि भई निकाह का मतलब होता है अ, मतलब जिसमें ताल- ताल्लुकात हम-बिस्तरी मतलब लिटरली मीनिंग होता है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है।
हमबिस्तरी। हुँ। हुँ। लिटरल मीनिंग हाँ, यही होता है इसका।
लिटरली मतलब होता है।
हुँ।
और मुझे बताओ कह रहे हैं कि ये 2-2 3-3 4-4 से है कि मतलब आप एक साथ करें, कोई इसमें अलग-अलग निकाह है, तो ग्रुप की बात हो गई इसमें तो मैं शॉक पे शॉक मुझे पहुँचता गया, मैं अंदर से टूटती चली गई, यानी कि इतना मुझे दुःख होता गया कि मैं य- इ- जिस अल्लाह के बारे में मैं इतना इ- इज़्ज़त से रिस्पेक्ट करती थी और ये है कि मैं उससे ही माँग रही हूँ दुआ कि भई मैं एक एक फीमेल पैदा हुई हूँ, औरत पैदा हुई हूँ तो मेरा कोई राइट है कि नहीं है?
हुँ।
मतलब मुझे पैदा किया है तो लेकिन इसका मतलब ये है कि मुझे कोई टॉय की तरह या सेक्स सिंबल समझ के या ऑब्जेक्ट समझ के मुझे यूज़ करे और मेरा कोई डिज़ायर नहीं है, रिस्पेक्ट नहीं है।
हुँ।
और ये सब आके बात सुनने के बाद तो मेरा और दिल मेरा टूट गया, बिल्कुल टूट गया कि य- ये है औरत की अ, जगह, इस तरी- इसलिए है ये।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो उसके बाद फिर जो है मैं काफ़ी मतलब महीने गुज़र गए, तो मैं अपना कुरान में और पढ़ती रही और पढ़ती रही, तो उसके बाद फिर जो है पता नहीं चंद महीनों के बाद इन्होंने यही साहब हैं, इन्होंने मुझे जो एक ऑफ़र दी, कहने लगे कि देखें आपको मैं हम ऑफ़र देते हैं कि पाकिस्तान में एक आदमी है, दूसरा आदमी कोई दूसरा आदमी है बिल- बिलीवर।
हुँ। हुँ। हुँ।
वो शाद- शादीशुदा है, बिल्कुल खुश है अपनी फैमिली में, उसके बच्चे हैं, लेकिन उसको ऑस्ट्रेलिया आना है, उसको ना वीज़ा चाहिए।
अच्छा, हुँ। हुँ।
तो आपका हम ऐसा करेंगे कि आपको पाकिस्तान आना पड़ेगा 2 साल के लिए, आपको हम घर वग़ैरह देंगे, सब कुछ देंगे, आपको खाना-पीना सब कुछ मिलेगा, आपको पैसे भी मिलेंगे, लेकिन जो है ना कि सब और ले और जाली जो पेपर निकाह होता है वो कर लेंगे और सबसे और ये सब करने से पहले एक और पेपर होगा, उसको डिवोर्स का होगा, तो आपसे पहले ही साइन ले लिया जाएगा डिवोर्स का।
अच्छा। हुँ। हुँ। अच्छा।
ताकि जब उसका वीज़ा लग जाए आदमी का, तो आप उसके गले ना पड़ जाएँ।
हुँ, हुँ।
अच्छा, वो पहले कॉन्ट्रैक्ट एक तरह से बनाया इन लोगों ने।
जी, जी। और मैंने मैं निकाह की वाली जो बात थी वही सुन के मैं इतना शॉक मुझे पहुँच गया था, मुझे अपने बारे में मुझे अपने आप से ही घिन आने लगी थी।
हुँ। हुँ।
और मुझे अल्लाह पे भी मुझे बड़ा अफ़सोस हो रहा था कि मैं मतलब मुझे डाउट और ज़्यादा मतलब बिल्कुल मैं मतलब डूबती चली गई मतलब है ना कि इतना अ अ, आई कुडन्ट बिलीव कि ये ऐसा भी अ, ये ये अल्लाह ये कह रहा है कुरान में।
हुँ। हुँ। हुँ।
उसके बाद फिर जब इन्होंने ये ऑफ़र दिया, तो मेरा तो बिल्कुल ही अ, मेरा दिल जैसे बिल्कुल फिर गया, तो मैंने उनको जो है वो अ, उनको बोला कि देखिए आपका बेटा यहाँ आ रहा है, तो उसको भी तो वीज़ा चाहिए होगा, तो यंग वीज़ा ख- य- ल- यंग लड़का था।
हुँ। हुँ।
मैंने कहा मैं उससे शादी कर लेती हूँ, मैं शादीशुदा आदमी से क्यों शादी करूँ? तो उनको गुस्सा आ गया।
हुँ, हुँ, हुँ।
उनको कहा कि भई आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटे से के बारे में आपको बात करने की? मैंने कहा फिर आपको हिम्मत कैसे हुई कि मेरी मैं किसी की बेटी हूँ, मैं किसी की माँ हूँ, बहन हूँ, आपको किस तरह हिम्मत हुई कि मेरे बारे में आप मुझे मेरे से बात करें, मुझे ऐसा ऑफ़र दें आप? तो ख़ैर उसके बाद फिर मैंने उनको मना कर दिया, रिजेक्ट कर दिया मैंने उनको, रिफ्यूज़ सारा सब कुछ बंद कर दिया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो इ- इन सब ये सारे जो पूरा एक प्रोसेस था काफ़ी सालों से और सारे जो एक्सपीरियंसेज़ मेरे ज़हन में जैसे फ़िल्म की तरह रिपीट होते हैं, रहे ना, कि वो कि भई ये क- ये क्या है?
हुँ, हुँ, हुँ।
मतलब इतना औरतों को इतना कमतर बनाया हुआ है कि भई के अ, सिर्फ़ सेक्स के अलावा और कोई औरत की कोई इमोशन नहीं है, कोई उसकी रिस्पेक्ट नहीं है, कोई उसकी सुनाई नहीं है, कोई
जो आपने थोड़ा-सा आपको रोकना चाहूँगा मैं यहाँ पे।
जी।
थोड़ा-सा बता दूँ मैं दर्शकों को कि जो उज़्मा जी की स्टोरी है, ऐसी बहुत सारी स्टोरी होती हैं और हम कह सकते हैं शायद हर 5वीं या छठी औरत के साथ में ये सब होता है। लेकिन उसके बाद भी वो सब सहती रहती है और क्यों सहती रहती है, उसका कारण है सिर्फ़ और सिर्फ़ वो किताब जिसके अंदर लिखा हुआ है कि औरतें तुम्हारी खेतियाँ हैं, जैसे चाहे आप उन्हें जोतो और जैसे आप चाहे उन्हें इस्तेमाल करो और उन्हें पीट भी सकते हो। ये सारी की सारी जो हमें वो मिलती हैं, ये सब कहाँ से मिलती हैं हमें? तो ये एक चीज़ है, इसकी वजह से औरतों को ये सब झेलना पड़ता है।
जी। जी, बिल्कुल सही कहा बिल्कुल सही कहा आपने क्योंकि अ, उसमें लिखा हुआ है कि अ, औरतें आपकी खेतियाँ हैं, यानी कि कोई कंसेंट, कोई इजाज़त, कोई उसकी मर्ज़ी पूछनी नहीं है, औरत की।
जी, अ- अब आप अपनी हुँ। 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 नहीं, कुछ नहीं है। यहाँ तक कि मैं बता दूँ कि जो आप जैसे 4 शादियों के कॉन्सेप्ट है, तो 4 शादियों में सपोज़ करें कि आपकी पहले से कोई एक बीवी है, तो एक बार मेरी बहस हो रही थी किसी से इसी बात पे, तो वो कह रहे थे कि नहीं-नहीं अ, जब तक पहली बीवी से ना पूछें तब तक दूसरी शादी नहीं कर सकते। तो मैंने उन्हें फिर वो एक फ़तवा दिखाया ऑनलाइन इनका फ़तवा भी निकला हुआ है, जिसमें क्लियरली ये बात मेंशन है कि इजाज़त लेना तो दूर की बात है, आप बिना बताए भी वो शादी कर सकते हैं दूसरी।
हुँ, हुँ।
जी।
अच्छा, अच्छा।
बिल्कुल, हुँ।
तो ब- लेकिन ये फिर भी अभी भी बोलते हैं लोग, फ़तवा दिखाने के बाद भी इन लोग का यही है कि नहीं उसमें लिखा हुआ है ना सूरह निसा 4 उसकी 3 में कि अगर आप उम, इंसाफ़ ना कर सकें तो 1 से।
हुँ।
लेकिन फिर 1 से जो है आपके पास जो ऑलरेडी मौजूद है, लेकिन उसके अलावा जो अ, राइट हैंड पज़ेसेस जो है, मा मलकत ऐमानुकुम, वो जो मौजूद हैं, आप उनसे भी कर सकते हैं, यानी कि वो कहीं नहीं जा रही हैं, उनसे आप इजाज़त भी ना लें।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो आजकल जो अ, जो है ना, ये लोग इनके पास तो सिर्फ़ अ, ये थोड़ी है कि अ, औरतें इनकी जिनसे अ, कर सकते हैं ये ऐसा हम-बिस्तरी, ये तो स- जो सर्वेंट्स हैं, स्लेव्स हैं, उनसे भी अ, औरतों की कमी नहीं है मतलब उन वो भी उनसे भी कर सकते हैं ये।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो और फिर ये है कि मेरा ज़हन में यही आया था फिर उसके बाद फिर मेरे ज़हन में बिल्कुल मेरा टूट गया ऐसा जैसा ईमान चकनाचूर हो गया कि ये जो है ना सही नहीं है ये सही नहीं है और मैं जो हूँ उसके बाद से मुझे जो डाउट शुरू हो गया कि भई के जिस अल्लाह पे मैं इतना ट्रस्ट कर रही हूँ, ये he is not trustworthy after all क्योंकि उसने जब औरतों को इतना नीचे दिखाया हुआ है, तो मेरा दिल बिल्कुल ख़राब हो गया फिर उस वक़्त से।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अ, ना चाह
अच्छा, वैसे आपको क्या लगता है कि मतलब क्या इसका रीज़न हो सकता है कि सब बहुत सारी औरतों के साथ ये सब होता है, उसके बाद भी वो आवाज़ नहीं उठा पाती?
मेरे नज़दीक ये है कि उनको इतने ए- ये एक तो माहौल की बात भी है कि वो माहौल अपना एक मुसलमान माहौल में रह के, उनको ये डर होता है कि भई उनसे शादी कौन करेगा? उनको ही डरा दिया जाता है। एक जब बच्ची लड़की पैदा होती है मुसलमान घराने में स्पेशली पाकिस्तान में, तो ये है कि उनको ये ज़हन में डाल दिया जाता है कि तुम मर्द के बगैर कुछ नहीं हो।
हुँ।
ये बचपन से गुज़ारा जाता है और जब थोड़ी-सी बड़ी होनी शुरू हो जाती है तो उसकी शादी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, फ़िक्र शुरू हो जाती है कि भई आदमी चाहिए इसके लिए आदमी चाहिए अ, अकेले लड़की का रहना सही नहीं।
हुँ।
मतलब वो तो चलो एनवायरनमेंट की भी सोसाइटी से भी की वजह से भी बोलते हैं कि भई औरत मर्द जो है साथ में हो, लेकिन उसको वो भी दिखाया जाता है कि तुम कुछ नहीं हो मर्द के अलावा, ये एक ज़हन में डाल दिया जाता है बचपन से ही। तो वो उसी माहौल में पढ़ती बड़ी पढ़ पली-बढ़ती है और वो कहते हैं तुम्हारा काम ये है कि सिर्फ़ चू- चूल्हा-हाँडी करो और बच्चे पैदा करो और तुम्हारा जो खुद शौहर को खुश करोगी, तो बस तुम्हारे लिए पैरा- जन्नत जन्नत है, वरना तुम्हें अल्लाह भी और फ़रिश्ते भी लानत देते रहेंगे, अगर ज- अगर तुमने ज- अगर शौहर की बात ना मानी।
हुँ।
तो ये बात ये है कि बहुत सारा कॉन्सेप्ट इन लोग के ज़हन में ही भर दिया जाता है, दिल में जो एक फ़ियर जो डर है और जहन्नुम का जो डर है, वो इतना स्ट्रॉन्ग बिठा दिया जाता है कि अ, ख़ैर गुनाह तो ये लोग फिर भी करते रहते हैं, लेकिन ये है कि जो औरतों
हुँ। हुँ। हाँ, नबी की हदीस भी है ना कि जब नबी उस पर गए थे जन्नत और दोज़ख सब देख कर आए थे, तो वहाँ उन्होंने जाके देखा तो जहन्नुम में ज़्यादातर औ- औरतें थी, उन्होंने आके बताया था। तो ये इस तरह की हदीसें होती हैं, जिन्हें औरतों को पढ़ पढ़ के सुना के और उन्हें पहले ही उनके दिल में डर बैठा दिया जाता है, कि आप कितनी भी अच्छी हो जाओ, आपको जाना तो दोज़ख में ही है।
जी। जी, और और ज़्यादा ना दोज़ख में और दूसरी बात ये कि आपका आप मतलब ना नहीं कह सकती, आप इनकार नहीं कर सकती।
हुँ।
मतलब आपको करना है आपको करना है।
किसी भी चीज़ में हाँ, इनकार नहीं कर सकते। हुँ।
तो और दूसरी बात ये है कि अगर आपको अगर कोई छोड़ दे, अगर आप एक दफ़ा अगर आपकी शादी हो गई और आपका हम-बिस्तरी हो गई, तो आपको फिर कोई दूसरा मर्द अ अ, मतलब आप किसी काम की नहीं है, यानी कि you are useless.
हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
ये भी एक है कांसेप्ट कि आपको कौन पूछेगा क्योंकि सिर्फ़ वैल्यू जो होती है इस्लाम में, वो सिर्फ़ वर्जिन्स की होती है, वर्जिन और लड़कियों की होती है यंग।
हुँ। हुँ।
जो शाद- जो उनकी डिवोर्स हो जाती है, थोड़ा-सा उम्र हो जाती है, उनकी उनको ये वैल्यू उन- उनके नज़दीक की कोई वैल्यू ही नहीं है उनकी ना।
हाँ, ये तो इनसे इससे भी पता चलता है हमें कि जो अ, 72 हूर जो मिलने वाली हैं, वो हमेशा वर्जिन रहेंगी, मतलब सिर्फ़ वर्जिन की ही वैल्यू है। ये तो हमें हाँ, हाँ, तो ये तो हमें इन- इनकी मेंटालिटी का पता चलता है।
जिस वर्जन की वैल्यू।
इनके खुद के जो इनके न रूल्स बने हुए हैं, उनसे पता चलता है।
जी। बिल्कुल सही, यही तो पता है और यही मेंटालिटी ये लोग प्रैक्टिकल में अब अब ये जो औरतें हैं ज- यहाँ पर मैंने भी काफ़ी लेडीज़ से बात किया है ये इवन आपको यकीन नहीं आएगा कि जो लेडीज़ जो पाकिस्तान में हैं, चलो उनका तो समझ में आता है कि वो अपने माहौल से निकल नहीं सकती, उनकी मजबूरी है, उनको तो उस क- उस माहौल में रहना है, उस सरज़मीन पे रहना है, चलो ठीक है, एक बात एक्सेप्शन हम कर सकते हैं।
हुँ। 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 हुँ।
लेकिन जो लेडीज़ वेस्टर्न सोसाइटी में रहती हैं मुसलमान, जो और उनको जब पता चलता है, उनको बताया जाता है कि भई कि ये कुरान में कोई आपका औरतों का कोई राइट नहीं है, उनको एविडेंस के साथ बताया जाता है, तो वो भी डिनाई करती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ।
वो भी अ, मतलब नहीं कर सकती क्योंकि उनको अच्छा बात ये है कि वो जो है कि उन वो पढ़ना खुद नहीं चाहती और समझना भी ज़बरदस्ती नहीं चाहती, उनको समझ में आ जाता है लेकिन अ, आप- आपको वो नहीं बोलेंगी कि हाँ, नहीं आप सही कह रहे हो, वो इसलिए नहीं कहेंगी क्योंकि फिर उनको जो है ना वो डर लगा रहता है कि भई अगर हम समझ जाएँगे आज, तो हमें अपने हसबैंड को छोड़ना पड़ेगा, हमें अ, एक्शन लेना पड़ेगा।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
तो वो इस चीज़ से डर जाती है, फिर हमें कौन पूछेगा? हमसे कौन शादी करेगा? हमारे बच्चे हैं, हमारी फैमिली है। तो एक जॉइंट फैमिली का एक चक्कर भी है, उस वजह से भी ये लोग जो हैं वो इग्नोर कर लेती हैं और सैक्रिफाइस करने के लिए रेडी हो जाती हैं कि भई हम औरतें हैं, हमारा काम ही यही है कि सैक्रिफाइस करें फैमिली के लिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
ये एक पूरा कल्चर में भी एक बिठा दिया गया है औरतों के बारे में कि भई औरत जो है उसका नाम ही यही है कि बस वो सैक्रिफाइस ही करती रहे।
हुँ। हुँ।
मतलब अ, और इसी वजह से मेरा भी अ, ये होता है कि अब मैं जो ख़वातीन हैं, उनको मैं ये बोलती हूँ कि भई सैक्रिफाइस आप करें, ठीक है, सैक्रिफाइस का मतलब ये नहीं है कि आप चल अपने बच्चों को पालें, अपने शौहर की खिदमत करें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप गलत का साथ दें और गलत फिर आपको फिर आपको धोखा ही धोखा मिलना है, जिस तरीके से मुझे मिला और कई औरतों को मिलता है ज- जिसकी वजह से वो इस्लाम छोड़ देती हैं।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
हुँ। अच्छा ये बताइए कि अ, आपका एक यूट्यूब चैनल भी है, तो ऑब्वियसली आपको धमकियाँ तो मिलती ही होंगी, मुझे भी बहुत मिलती हैं।
जी। जी, जी।
तो किस-किस तरह की धमकियाँ आपको मिलती हैं अपने चैनल पे ज़रा ये बताइए मुझे थोड़ा?
धमकियाँ तो वही के उम, सर से सर तन से जुदा, वो जो रसूल ने जो है हदीसों में लिख दिया है और कि भई के जो इस- इस्लाम छोड़े वो उसको मार डालो, उसकी तो कितनी हदीसें पड़ी हुई हैं कुर- और उन्होंने रसूल मोहम्मद ने हमारे प्यारे नबी उन्होंने किया भी ऐसा, उन्होंने वो तो चलता-फिरता कुरान थे ना, सभी को पता है।
हुँ, हुँ। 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 हुँ।
उन्होंने तो हर आ हर आयत पे कुरान पे अमल किया, तो वो उन्होंने ये भी किया और फिर कुरान में भी एक वर्स है कि अल्लाह जो है वो अ, दीन इस्लाम के अलावा कोई और दीन कबूल नहीं करेगा और काफ़िरों के लिए जो है बहुत बुरी सज़ा है।
<chuckles> हुँ। हुँ।
तो अ, मतलब नॉन एक्सेप्टेंस जो है वो भरी पड़ी हुई है कि कि आपको इजाज़त नहीं है, वन वे टिकट है कि अगर आप जो है सब मुसलमान घराने में पैदा हो गए, तो आपका कोई दूसरा रास्ता नहीं है, आप छोड़ नहीं सकते, छोड़ेंगे तो एक ही सज़ा है, आपको 3 दिन का जो है वो अ, दिन दिया जाएगा कि आप वजह रीज़न बताएँ कि क्यों छोड़ा आपने?
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ।
तो वजह बताने के बाद भी आपको या तो ये लोग मार डालेंगे या फिर कोई और आके मार डालेगा गोली मतलब मारना है मतलब ये है।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
अ, एक्सेप्टेंस नहीं है एक्सेप्टेंस नहीं है।
हुँ। हुँ।
तो ये था।
बिल्कुल, ये बहुत ही इस तरह की आइडियोलॉजी है, जो कि मैं मैं मानता हूँ कि इंसानियत के लिए बहुत ही ज़्यादा अ, ख़तरा है ये आइडियोलॉजी।
ख़तरा है।
दरअसल ये कोई रिलिजन ना होकर हम कहेंगे कि इसे बस ये एक आइडियोलॉजी ही है, जो पूरी दुनिया पर अपना कब्ज़ा करना चाहती है। अच्छा फिर भी इसमें आपको क्या सबसे बुरा क्या लगता है? इस्लाम में अगर देखा जाए तो हाँ, सबसे बुरा क्या लगता है?
सबसे मुझे जी, जी। सबसे जो अ, बुरा जो लगता है ना मुझे ये लगता है कि इन लोग को अ, इनकी जो वुमेन का जो अ अ, जो ऑप्रेसर जो ज़ुल्म होता है औरतों पे और जिस तरीके से औरतों को इ- जो ख़वातीन को जो दबा के रखते हैं, उन उ- उन पे ही सारी जो पाबंदियाँ जो लगती हैं, वो सारी औरतों पे लगती हैं।
हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ।
मतलब औरतें जो होती हैं वो ही हिजाब करें, ठीक है ना?
जी। हुँ, हुँ।
उनका हिजाब डिफरेंट है, मर्दों का अलग है। तो अम अम, अ, औरतों का हिजा- अ, जो ख़वातीन का जो हिजाब है, उनको मतलब ऐसे ना चलो, ऐसे ना बैठो, ये पहनो अ अ, ये ना पहनो मतलब अ अ, बाल क्यों दिखा रही हो, बाल ढको, इधर क्यों देखा उधर क्यों देखा, हँसी क्यों?
हुँ। हुँ।
क्यों हँसी?
हुँ।
मतलब अ, जो बेसिक जो एक ऐज़ अ ह्यूमन बीइंग और जो ख़वातीन वो भी तो इंसान ही है ना, मतलब इंसान नहीं समझते ये लोग, इंसान नहीं समझते।
हुँ। हुँ।
अब इंसान जो है ज़ाहिर-सी बात है कोई मज़ाक की बात होगी तो वो हँसेगा भी, रोएगा भी, इधर भी देखेगा भी, कोई अच्छी चीज़ नज़र आएगी तो खुशी भी महसूस होगी, स्माइल भी करेगा।
बिल्कुल। हुँ।
अब अगर आपने हँस दिया, आप ख़राब औरत हो। आपने अगर किसी दूसरे मर्द से अगर ऐसी ह- ह- सलाम हेलो कर दिया, आप ख़राब औरत हो, बदचलन औरत हो।
हुँ। हुँ।
यानी कि इतना औरत को अ, अ अ, ऑप्रेस किया गया है इस रिलिजन में कि मैं नहीं समझती कि किस कहीं और किया गया होगा।
हुँ। हुँ।
अ, इतना अ, मतलब और फिर ये है कि औरत को जो है वो हक नहीं है।
हुँ, हुँ।
कोई कुरान में औरत का कहीं नहीं लिखा कि अ, जो ख़वातीन हैं वो डिवोर्स लें, सिर्फ़ मर्दों को है कि डिवोर्स दे सकते हैं।
हुँ।
अ, ख़वातीन का कोई खुला का खुला का कोई है नहीं कांसेप्ट कुरान में।
हुँ, हुँ।
और
हाँ, हक के मामले में भी आधा हक दिया मतलब औरत को आधा ही बना दिया गया है मतलब उसके हक भी आधे रहेंगे, ब्रेन भी आधा है उसका।
जी, आधा ब्रेन आधा जी, ब्रेन भी आधा है और उसकी टेस्टिमनी भी जो है ना वो द- 1 मर्द 2 औ- 2 औरतें और 1 मर्द के बराबर है।
हुँ। हुँ। वो भी आधी हो गई।
अच्छा एक बरा- बराबर है और ये बात भी है कि मर्द जो है वो अ, ख़ौफ़ की बुनियाद पर अपनी औरतों को जूता मार सकता है।
एक मर्द की गवाही बराबर है। हुँ। हुँ।
मार सकता है, उसकी पिटाई कर सकता है, उसको बिस्तर से अलग कर सकता है।
उसकी पिटाई कर सकता है।
अब बताइए कि वो जो मर्द है उसके पास तो ऑलरेडी औरतें हैं अ, स्लेव्स हैं, वो आप उसका तो वो काम तो नहीं रुक रहा ना।
हुँ। हुँ।
अब जो औरत है, जो है उसको आपने बिस्तर से अलग कर दिया, उसको आपने लॉक कर दिया रूम में, उसको आपने मार रहे हैं तो उसका तो नुकसान ही नुकसान है ना। अब आप देखिए ना कि सूरह निसा जो है चैप्टर कुरान में जो सूरह निसा है पूरा एक होल चैप्टर है अ, अन-निसा नाम रखा है कि औरतों के ऊपर है ना देख अ, कितना बेवकूफ़ बना रहे हैं ये लोग अ, ख़वातीन को कि भई देखो हम तो तुम्हारी इतनी इज़्ज़त करते हैं कि हमने तो पूरा चैप्टर जो है वो ये ना तो पूरा चैप्टर आप पे लगा दिया, आप तो देखिए ना वो ब- आपका तो वो बर- औरतों का जो राइट ही राइट है, हमने हम इस्लाम से ज़्यादा हक कोई देते हैं, देखिए हमने तो पूरा चैप्टर अब आप जब पढ़ेंगे उसमें आपको आप देखेंगे कि अल्लाह जो है वो मर्दों को हुक्म दे रहा है।
हुँ। हुँ। औरतों के ऊपर ही है, हाँ। हुँ। पूरा चैप्टर बना दिया। <chuckles> हुँ। हुँ।
हुक्म किसको दे रहा है?
हुँ।
मर्दों को दे रहा है ज़्यादातर कि भई मर्द ऐसा करें, मर्द जो है वो गाइड करें, मर्द जो है वो अपनी अ, औरतों पे आँखें र- रखे रहें कि भई सही चल रही हैं कि नहीं।
मर्दों
अ, मर्द जो है वो पिटाई करे, मर्द जो है वो बिस्तर से अलग करे अ, मर्द जो है वो डिवोर्स दे, मतलब सारा मर्दों पर है और नाम क्या रखा?
हुँ।
अन-निसा।
हुँ, अन-निसा।
तो इस तरीके से बिल्कुल शुगर कोटिंग करके अब औ- जो मैंने कहीं पढ़ा था कि वो ख़वातीन को कहा गया है हदीस में कि वो टेढ़ी हैं, बॉर्न जो टेढ़ी ब- पैदा टेढ़ी हुई हैं, आपने पढ़ सुना है ना उसको?
हाँ, हाँ। आदम आदम की उससे पसली से बनाई गई हैं इसलिए ये टेढ़ी हैं।
टेढ़ी हैं और उसके साथ जो है ना वो टेढ़ी की टेढ़ी ही रहती हैं वो उनसे जो है इस वज़ह से आप जो है नरमी से ये कोई ये अ, नेगेटिव वर्ड है, ये कोई पॉज़िटिव वर्ड नहीं है।
हुँ। हुँ। हुँ।
लोग अ, जो यहाँ की ख़वातीन हैं, जो मुसलमान ख़वातीन हैं उसको बड़े ही लाइटली और बड़े ही कहती हैं कि हाँ, नहीं हमें तो टेढ़ा पैदा मैंने कहा तो ये तो नेगेटिव बात हो गई ना, टेढ़ा आपको पैदा किया तो ये कोई तारीफ़ थोड़ी कर रहा है, आपकी तो बेइज़्ज़ती कर रहा है अल्लाह, आपकी तो इंसल्ट कर रहा है कि आप टेढ़ी पैदा हुई हैं, आपको टेढ़ा पैदा किया है।
हुँ। <chuckles> हुँ। हुँ। हुँ।
अब जैसे एक होता है ना कि एक मिसाल देते हैं कुत्ते की दुम टेढ़ी की टेढ़ी, तो कोई नेगेटिव।
हुँ। टेढ़े के टेढ़े, हाँ, वही।
टेढ़ी की टेढ़ी अब आप किसी
इसमें कुत्ता को कुत्ते को अच्छा थोड़ी ना बताया गया है।
नहीं बताया गया ना, तो उस- उसको गलत एग्ज़ाम्पल दिया ना तो अब अब असल में मैं सॉरी अ, ए- मतलब यही बात है कि हमें चाहे मतलब इसी वज़ह से अ, मैं भी ज़्यादातर ख़वातीन से बात करती हूँ कि ताकि उनको ये थोड़ा-सा अ अ, रखें कि है ना कि आप मतलब ये कि इसको समझें कि कहा क्या जा रहा है आपसे।
<laughs> हुँ, हुँ। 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 हुँ, हुँ, हुँ।
जी।
बहुत ज़रूरी है, सही बताया आपने।
जी, जी।
अच्छा, मैंने ये चीज़ भी देखी है कि बहुत सारे लोग इस्लाम को बचाने के लिए ये भी कहते हैं कि मतलब ये एक इस तरह की बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ, कि जहाँ पर इस्लामिक मतलब इस्लाम का बहुत ज़्यादा जहाँ पर वो नहीं होता ना, कम लोग होते हैं, तो वहाँ पर ये चीज़ रखी जाती है कि भई अल्लाह का इस्लाम और मुल्ला का इस्लाम दो अलग-अलग चीज़ें हैं एकदम। और ये मुल्ला हैं जो इन्होंने इस्लाम को बदनाम कर रखा है। लेकिन अल्लाह का जो इस्लाम है वो बहुत अच्छा है, उसमें औरतों को हक भी हैं, उसमें सब कुछ है, उसमें बाकी लोगों बाकी मज़हबों के प्रति जो है वो रिस्पेक्ट भी है, सब है उसमें, इस तरह की बातें की जाती हैं। तो इसमें आपकी क्या राय है? क्या ऐसा कुछ है कि अल्लाह का इस्लाम और मुल्ला का इस्लाम कुछ अलग-अलग हो?
मुझे तो नहीं मुझे तो नहीं लगता कि अलग है क्योंकि कुरान में जो अल्लाह का इस्लाम है, अल्लाह जो है ना वो सारा वही जैसे मैंने आपको बताया कि सूरह निसा में अ अ, और औ- ख़वातीन के बारे में ऐसा लिखा है कि उनको मारो और उनकी गवाही भी स- नहीं है, उनकी टेस्टिमनी भी आधी है और ये कि उनको जायदाद में भी आधा मिलता है और ब- बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं उसमें अ, ख़वातीन के बारे में और ज़्यादा प्रेशर होता है और फिर हदीसों में तो भरा पड़ा है, वही उसकी जो बहुत ही बड़ा पड़ा है।
हुँ। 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 हदीसों में तो फिर बहुत कुछ आ जाता है। हदीसों में तो यहाँ तक है कि अभी जैसे बात हो रही थी ना वो शुगर कोटिंग वाली आपने बात की थी।
जी।
तो एक हदीस में आता है कि अपनी औरतों से अच्छा व्यवहार करो, अच्छे से उनसे पेश आओ, क्योंकि वो तुम्हारे जानवर की तरह है, जैसे तुमने जानवर पाला होता है, उसकी तरह आप बताइए।
ओह! <chuckles>
तो यहाँ पर पहले हाँ, अब अब वो क्या करते हैं वो दिखाते हैं कि देखो यहाँ पे लिखा है अपनी औरतों से अच्छे से पेश आओ।
अ
लेकिन ये देखिए कि पेश आने के बाद क्या कहा है?
हुँ।
उन्हें उन्हें क्या कहा गया है कि ये जानवर की तरह हैं।
हाँ, ये यही तो है ना और दूसरी बात जो मैंने आपको बताया था कि औरतें जो है बॉर्न टेढ़ी हो रही हैं, टेढ़ी हो टेढ़ी पैदा किया है अल्लाह ने, तो उसके बाद आगे लिखा हुआ है कि इस- इसी अ, चूँकि अल्लाह ने औरतों को जो है ना वो टेढ़ा पैदा किया है, इसलिए उनसे प्यार से बात करो।
जिस तरह से
मतलब क्या है? एक तरफ तो आपने बेइज़्ज़त कर दिया और दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि प्यार से बात करो उनसे, व्हाट इज़ दिस? कोई स- कोई तुक ही नहीं बनता और मौलवी जो है ना ये सारे जो देखें मौलवी जो है ना अ, ये इनका अ, ये लोग स- फ़ॉलो करते हैं एग्ज़ैक्टली अब जैसे तालिबान है, ये लोग एग्ज़ैक्टली फ़ॉलो कर रहे हैं कुरान को ही, सबसे अच्छे मुसलमान हैं ये।
हुँ, बिल्कुल। हुँ। हाँ, बिल्कुल।
ये कहीं और से नहीं फ़ॉलो कर रहे हैं, सबसे अच्छे मुसलमान यही लोग हैं, जो कि ये फ़ॉलो कर रहे हैं कुरान और हदीस दोनों को लेके चल रहे हैं और एक ही जैसा समझते हैं, कोई डिफरेंट नहीं समझते।
हुँ। बिल्कुल।
क्योंकि इनके भी नज़दीक जो है कुरा- अल- जो रसूल हैं, उन्होंने वो चलता-फिरता कुरान है, जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो अमल किया वो कुरान से हट के नहीं किया, तो वही सेम बात है, तो अलग क्या हुआ?
हुँ, हुँ। हुँ।
सेम वही हुआ, सेम अ, जो नफ़रत है हिंद काफ़िरों के लिए, औरतों के लिए। सेम।
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल सही कहा आपने, जो एक्चुअली में ये जो तालिबान वगैरह हैं, सच्चे मुसलमान तो यही हैं।
जी।
बाकी अगर कोई हमारे जैसे ये पीसफुल मॉडर्न मुस्लिम आज के टाइम पे वो आके कहते हैं, अरे नहीं इस्लाम ऐसा नहीं है, इस्लाम वैसा नहीं है। तो अगर कोई इस तरह की बात कर रहा है ना, कि इस्लाम में औरतों को हक है, इस्लाम में दूसरे मज़हबों से को रिस्पेक्ट दी जाती है, अगर कोई इस तरह की बातें कर रहा है कोई मॉडर्न मुस्लिम, तो समझो वो एक्चुअली में मुस्लिम नहीं है।
हुँ।
पक्का मुस्लिम वही है, जो तालिबान वाली जो कॉन्सेप्ट है उसे फ़ॉलो कर रहे हैं। क्योंकि कुरान और हदीस में हमें वही मिलता है, वो उसी को फ़ॉलो कर रहे हैं।
जी।
जी, अच्छा आप अपने चैनल के अ, मकसद के बारे में थोड़ा-सा बताइए। मैं आपके चैनल का लिंक डाल दूँगा इस डिस्क्रिप्शन में ताकि लोग उसे सब्सक्राइब कर लें। थोड़ा-सा बताइए अपने चैनल के क्या मकसद है आपके चैनल का?
जी, मेरा मैंने चैनल जो है ना खोला इसीलिए है कि मैं जो हूँ ना ज़्यादातर वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में बात करूँ और स्पेशली जो मोमिनीन- जो मोमिन औरतें हैं, ख़वातीन हैं अ, उनके लिए खोला है और फिर ऑल्सो के मैंने वेस्टर्न जो लेडीज़ हैं, उनके लिए भी खोला है ताकि उनको भी इस्लाम के बारे में एजुकेशन हो।
हुँ।
क्योंकि होता क्या है कि और जो मैंने देखा भी और आपने भी सुना होगा कि बहुत सारे जो मुसलमान जो यहाँ पर आ जाते हैं वेस्टर्न सोसाइटी में और जो गोरी जो लड़कियाँ होती हैं, उनको सिर्फ़ जो है ना फैंटेसी दुनिया में दिखा के उनसे शादी तो कर लेते हैं, लेकिन फिर उनकी शादियाँ जो है 2-3 पाकिस्तान में भी होती हैं और फिर बाद में उस लड़की को पता चलता है, उसको तो कुछ पता ही नहीं था कि इस्लाम होता क्या है, उनको झूठ-झूठ बोल के ये लोग इस्लाम भी कबूल करवा लेते हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। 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 हुँ।
बाद में जब पता चलता है कि भई आहिस्ता-आहिस्ता खोल के, कि भई इसमें तो ये रिस्ट्रिक्शंस हैं, इसमें तो औरतों का कोई हुकूक ही नहीं है, तो फिर वो जाके बाद में वो डिवोर्स ले लेती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो बजाए ये नौबत आने के तो मेरा जो मकसद वो ये है कि ना सिर्फ़ मैं जो हूँ एजुकेशन दूँ इस्लाम के बारे में सिर्फ़ मोमिन औरतों के लिए, ऑल्सो मैं जो हूँ देना चाहती हूँ वेस्टर्न औरतों के लिए भी इस्लाम खोल-खोल के मैं बताना चाहती हूँ कि इसमें तुम आपके लिए क्या हक है और आप अ, मतलब इस तरफ ना इस इस तरफ जाएँ ना, कोई अगर आपको बोले तो।
हुँ। हुँ।
इस तरीके से मेरा इस्लाम के बारे में मेनली जो है मेरा टॉपिक रहता है।
हुँ।
अपने मेरे चैनल पे।
ठीक है, बहुत बढ़िया। अच्छा ठीक है अ, उज़्मा जी अब मुझे लगता है कि अब आज के शो को अब हम यहीं तक रखते हैं। बाकी कभी मौका लगा तो आपको डिस्कशन सीरीज़ में बुलाया जाएगा, जहाँ इत्मीनान से हम डिस्कशन कर सकते हैं।
जी। जी।
अब जाने से पहले जी, जाने से पहले आप लोगों के लिए अगर आपके पास कोई मैसेज हो तो वो आप दे सकती हैं।
Thank you so much.
जी, मेरा तो सबसे जो मेन मैसेज वो ये होगा कि मुसलमान उम्माह के लिए और स्पेशली मोमिनीन औरतों के लिए अ, ख़वातीन के लिए कि आप प्लीज़ अपना कुरान और हदीस जो है मतलब के साथ आप पढ़िए, क्योंकि आपको आपको इससे झूठ बोला गया है। आपको जो वर्बली बताया गया है वो आपको झूठ बोला गया है, आपका कोई राइट नहीं है।
हुँ।
इस इस मज़हब में, इस्लाम में आपको कोई राइट नहीं दिया गया है। तो आप जो बुर्क़े को कहती हैं कि आपका वो फ्रीडम है, वो फ्रीडम नहीं है, उसके पीछे कुछ और राज़ है। आप इस अ, जो पढ़ें और आप मोस्ट वेलकम जो ख़वातीन अ, मर्दों से बात करना इतना फ्रीली अ, मतलब उनके क्वेश्चन्स होते हैं अपने, अगर वो कोई प्रॉब्लम हो आप मोस्ट वेलकम आप मेरे मेरे पास आइए आप चैनल पे अ, तो ये कि आप मुझसे बात कीजिए, तो अ, ज़्यादा आसानी होगी। तो आप जा कुरान आप पढ़िए, आप लोग ज़रूर पढ़िए, मतलब से पढ़िए अपनी किताबें।
जी, बहुत बड़े बहुत अच्छी बात कही आपने। चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और खुश रहिएगा, अपना ख़्याल रखिएगा।
Thank you.
Okay, take care.
Thank you so much Zafar ji, thank you so much. Thank you. Bye-bye.
Thank you.
Bye.